Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ का टेक्सो लीग का OEI vs ALV के बीच एक घंटे इकतालीस मिनट बाद। बात करूँ भाइयों इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद कहाँ मिलेगी, इसके बाद मिलने लिए मेरे इस चैनल पर जिसका नाम है टीम्स। तो ये रहा मेरा चैनल, को ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो। ABROCKZZ dream11 teams, बस आपने इतना सा टाइप करना है और आपको ये 1.5 के मेंबर्स वाला ग्रुप शो हो जाएगा। एंड आप इधर जीत सकते हैं कुछ ऐसे भाइयों जैसे कि आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त विनिंग चल रही है अभी भी। अभी करंटली मैचेस है नाइट आईपीएल बहुत बहुत ही ज़बरदस्त भाइयों, और आज का आईपीएल बहुत ही जैकपॉट मैच है और आपको कह रहा हूँ विनिंग करने के फुल्ली चांस है आपके पास। और आगे चलते हैं OEI vs ALV के बीच जो एक घंटे चालीस मिनट बाद मैच होने वाला है, तो इसमें आपकी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए मीडियम, बिकॉज स्टेटस प्रॉब्लम थोड़ा आ रहा है, मतलब आधे प्लेयर्स का स्टेटस है आधे प्लेयर का नहीं है, तो उस कारण थोड़ी प्रॉब्लम होती है कि हमारे को जो जब हम सिलेक्शन करते हैं प्लेयर की तो उसमें लिटिल बिट प्रॉब्लम आ जाती है। हमारे साथ नहीं सबके साथ भी हो सकता है। बाकी मैं आपको यही बोलूँगा जितना हद तक मैंने निकाला है भाई सबका स्टेटस मैं आपको उसकी टीम देने वाला हूँ। बात करूँ विकेट कीपर की तो यहाँ से लेने वाला हूँ एक टॉप का प्लेयर जिसका नाम है आर सर्वर। ये कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छी पिक कहा गया था और मैंने भी कहा था कि अच्छा चल सकता है, लेकिन पिछले मैच में नॉर्मल खेल के गया। थर्टी सेवन पॉइंट तो यार एक नॉर्मल प्लेयर भी दे देता है, तो ये उतना खास तो नहीं खेला, लेकिन विकेट विकेट कीपर सेक्शन से अगर देखा जाए तो प्लेयर अच्छा करके गया है। बात करूँ अगर मैं बैट्समैन की तो ए अहमद ए अहमद प्रीवियस मैच में totally flop out at zero point, मतलब जीरो रन पे, और तभी इसकी तभी ये भाइयों इसको मतलब पूरे माइनस हो गए इसके पॉइंट एंड इसने बॉलिंग नहीं कराई क्योंकि इसका बॉलिंग कराना बहुत ही मुश्किल है और ये सिर्फ बैटिंग बैटिंग में चलता है। और देखते हैं अगले मैच में क्या करता है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि अगले में भी जीरो पे उड़ेगा। और आगे से बात करूँ के पटेल की, तो के पटेल पे मुझे आज बहुत भरोसा है, मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ये होती है पिक एक जो ज़बरदस्त पिक होती है। लेकिन कभी भी बैटिंग पे इतना भरोसा मत कर लो कि आप कैप्टन बना दो, क्योंकि जैसे कि मान लो अगर आप आईपीएल भी खेलते हैं, काफ़ी लोगों का कल भी कैप्टन भाइयों कोई बैट्समैन थे मेरे ओपोनेंट के, मान लो मतलब ऋषभ पंत हो गया, काफ़ी लोगों के। देखो बैटिंग सेक्शन ऐसा नहीं, अगर जब बैटिंग चलने पे आती है तो बहुत चलती है, मतलब कोई रोक भी नहीं पाता। लेकिन मैं जो भी आपको एक राय दूँ, आप हमेशा ऑलराउंडर चुना करो, क्योंकि ऑलराउंडर में बाई चांस अगर प्लेयर जीरो पे भी आउट हो जाएगा तो अच्छा खेल के जाएगा, जैसे कि हमारा कल का मार्कस स्टोइनिस, तो उसी से हम सीख के ये टीम बना रहे हैं। और आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा आर मोहम्मद को। आर मोहम्मद मैंने आपको जैसे कि पिछली वीडियो में बोला था ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, वो टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है। और आगे से बात करूँ ऑलराउंडर की तो D Singh, D Singh is a proper bowler, मतलब इस बार इसका सीजन मैंने देखा यार खास नहीं लगा मेरे को, प्रॉपर बॉलिंग प्लेटफॉर्म पे अभी जा चुके हैं, मतलब मैंने बैटिंग साइड इसकी अच्छी नहीं रही। अब आप चाहो तो इसको दो ओवर बॉलिंग के तौर पर ले सकते हो। एंड आगे से बात करूँ यहाँ से लूँगा जे बालकृष्णा को। जे बालकृष्णा आज कुछ खास कर सकता है क्यों वाला भाई टीम में खेलता हुआ Jitesh Kumar Balakrishna captain vice captain के लिए शुरू से अच्छी पिक एंड आज तक भाई वो बहुत ज़बरदस्त खेलता आ रहा है। और आगे से मैंने कुछ अलग प्लेयर प्लेयर लिए जिसका नाम है पाउलो, जो कि भाई ये भी आज मेरे को लग रहा है चलने के आसार हैं। और आगे से बात करूँ बॉलर की तो एम हरीश एम हरीश के साथ मैं इसलिए जा रहा हूँ ड्यू टू बॉलिंग पिच, क्योंकि इन्होंने पिछले मैच में इनकी पूरी विकेटें उड़ी थी और इस बार भी उड़ने के चांस है। तो ये जो एम हरीश है इसका फ़ायदा उठा सकता है, बॉलिंग पिच का फ़ायदा उठाना जानता है ये प्लेयर। एंड आगे से बात करूँ एस अहमद की, एस अहमद भी बहुत ही बढ़िया बॉलिंग में आता है। ये दोनों बॉलर मेरे फेवरेट है, मतलब अगर मैं इनको ना लूँ तो मुझे अधूरी लगेगी अपनी team. एंड आगे से बात करूँ जे खान की, जे खान प्रीवियस मैच नहीं खेला था तो शायद ये वाला मैच इसको खिलवाएं, क्योंकि भाइयों पिछले मैच में इनके सारे बॉलर फ्लॉप गए हैं, एक दो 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 तीन से ऊपर विकटें भी नहीं उड़ा पाए पिछली team की। और आगे से बात करूँ यहाँ से एक और प्लेयर लेने वाला हूँ जिसका नाम है भाई एस जुस्चैचे, एस सॉरी इसका नाम है सिलकेश, तो सिलकेश भी बहुत चल सकता है। एंड आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो मेरा कैप्टन रहेगा J Balakrishna and vice captain problem आती है यहाँ पे। वीसी आप चाहो तो ए अहमद के साथ जा सकते हो, आर महमूद के साथ जा सकते हो। मैं डी सिंह के साथ इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि बॉलिंग क्या पता इस बार अच्छी करे। तो ये रही मेरी team. बाकी मिलता हूँ भाई अगली वीडियो में अगले मैच के prediction के साथ। अभी के लिए बाय फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ रहे।